सर नमस्कार नमस्कार सर जी सर क्या नाम है आपका मेरा नाम नाम नैव सिंग जी पेंड मैसों पर डिस्टिक्स गुरूप पंजाब दा रहन गळा हूं सर संत्रामपाल जी महाराजी से नाम दिख्षा कब लिया आपने सर संत्रामपाल जी महाराजी से नाम दिख्षा लेने से पहले आप क्या बक्ति जाधना है करते थे उस तो पहले जी मैं साधी प्रमपरन सार जो सिक्त अर्मदेविच मेरा जनम सी उस तरह दे पाठ करने जा पाठ कर बोने खंड पाठ करोने जाज पाठ करोने जा आपकर देविच पाठ करना सुख्वनी साव दे पाठ करने ते इस तरह जी क्रया करदेशी ते नाल नाल ना जो डेरा सरसा वड़ेने गुर्मीत राम रहीम सिंग इनने दी शरंदे विच भी मैं लगपग नौ साल तक ही रहा ज़न तक मैं स्थ गुरू राम पाल जी महरादे चरनच नहीं आया को उस टाम तक को ना मेरा इनन दी चरनच उनन दे कारण बन गया सी सर जब सिख द्रम में जो साधना चली आ रही है आप सिख हैं और आप गुरू गरंट साहिब को मानते हैं और उसके बाद आप डेरा सिर्शा से भी जुड़ते हैं नौ साल तक गुर्मित राम राइम सिंग से नामदिक से लेकर करके भक्ती करते हैं। तो फिर उसके बाद आप संत रामपाल जी माराजी से क्यों जुड़े। सार जी मेरा दोहजार आठ दे विचना एक्सीडेंट हो गया सिगा। ओएक्सीडेंट दे विचना मेरी लट बड़ी बुरी तरह टूट चुकी सी। दोहजार आठ तो नौ तक मैं सोलंगा स्तौना तक तही मनों के मैं हस्प्तान जी चक्रियंच रहा। लगपागे एक साल बीत गया सिग्या लट दे विचना मेरी लट डॉक्टर ने कटनी सी। यह मेरी लट यह सुराक से थोंदी मेरे ना चौबी कंट मुवाद निकल दा रहना सिग्यां मेरी आंधरों डॉक्टर कहें सी बिलकुल गड़ चुकीया ने कि यह तरी लट जी कट की है कम सरूगा ते डुबलिकेट लट लोनी भू एस तरह दी गल बनकी सी ओस टैम फिर मैंनो एक मेरा दोस्ता है उसने कताब पे जी पागतिस सुदागर को संदेश ओ कताब जी शूटी जी लिखी जी ततविरत सी संत रामपाल जी महराजे ने करीब बहुँ पैंती चाड़ी पर ने दी पुस्तक सी महरू पड़ेया ते थोड़ा बहुत मिननो दे चो कुछ खास गया नहीं मिलिया ते उसते बाद मैं बचार की तब इनना संतां दी शर्ण चीकवारी जाके देखना चाहिए सर एक 40-50 पेज़ की जो किताब थी किताब ने आपकी 9 साल की जो बक्ती थी जो आप 12 सच्चा सौदा शिर्णा में कर रही थे और कितनी सारी उमर जो सिक धर्म में जो चलती आरी साधना ही जो करते थे कैसे उस 40 पेज की किताब ने आपको सोचने पर मजबूर कर दिया कि वो मुक्स प्राप्ते की नहीं है मैं उन्हों क्संती मंदाः जिस तरह दूसरे संतनी बनी दर्जा गुरूं दर्जा गुरूं दर्जा जोसतरी में समझें कभीर साथ और कुछ थे नंबर पे देविद्ट भी दिखें नंबर पर देखिए तनक रूप रहा करता आर तनक जलाही नंका है जन्दा के जलाही अब हमने आप्यार लिए में दूज साह सद्धी तो नची गया हैं तो फिर आप संद्राइब आप सही महराजी से नामदख्षा ले चुक हैं कि अब आप गुरु गुरुगर्ण साहिब को नहीं मानते सर जी गुरू गरान साभनों नो इनना ज्यादा मन दा कि मेरी जान तो ज्यादा प्यारा गुरू गरान साभी नाम अनना तो बहुत दूर दी गल है ज्यादा गरान साभी नाम और नाम कर दा क्योंकि विच जो बाणी है वे हो जी जिस आड़े जीवन सद आरेकी तो चाहनु सच्छ घंड जान दा रस्ता भी दस दी या तो पर्मात्मा बरे दस जी जो ग्यान्त गरान साभी नाम साथ है संत राम पाल जी महराजी सनु बता रहे ने, दूसरे गरंथां दा भी सनु नार पे दस रहे ने, कुरान सरीफ दा बैबल दा, गीता जी दा, ते चारों बेदों दा, जाद के बाणी के रही है, बेदों में नाम उत्म सो सुने नहीं, फिरेजों बेदा लिया, अज दक सनु सिकता नम दा बाणी नू पढ़ दे शी, सुन दे शी के वेध की चीज ने, सानु बेदा ने नाम नी सी पता, बेदा मर कोई गया नी सी, जाद के शानु पता भी बेदा बिच परमात्मान दा किन्ना रहेश में गया ना, ओ सानु, सद्गु रामपाल जी ने समझाया, के व पेले क्या आपको कोई रात नहीं मिल रहे थी? जिस तरह से आप पहले साधना ही कर रही थे? तो क्या वाणी पढ़ने से या पाठ रखवाने से कोई लाब नहीं मिलता? देखो जिन्ना को लाब दे सकते नहीं अना का साथ Do लॉर लाब हुंदा? यस नहीं नहीं लाब हुंदा लाब साथ Do ली थृण तो कि इस तरहा भाए अ पर मारग पार्मातमा कबीर साहब ने जो साथ Do मौकस करने सकते सर् आपने मौकस के बार लाब लोग जाते? कि उनको आध्यात्मिक लाब के साथ सारीक लाब मिले बौतिक लाब मिले आर्थिक लाब भी मिले तो सर हम आपसे जाना चाहेंगे कि संत्रामपाल जी महाराजी से नाम दिख से लेने के बाद आपको आर्थिक आध्यात्मिक और सारीक क्या क्या लाब मिले दिखो जी जदों ता मैं संतर रामपाल जी महरजी दी सरन ची जाया तो उस टेम दे विच्चों मिन्नों हर तरह दे लाव होई ने शरीक लावता देखो जी मैं तो नू लत्ट दखाई है जड़ी मेरी कटनी सी मैं कल लंगड़ा होके सारी उम्र बताउनी सी आंगी हिन हो जा जाला के अगर तुसी देखो ता मेरी लत्ट लग पागे डो डेड़ तो दो इंच सूटी है तो लंगड़ा के तुर दाजद के मैं साह बलकुल चल रहे हूं सिर्प एह उनना दे बचना ची दागता ते उस तरह मैं पहले भी उस तर मनों मन्दा सी गा परमात्मानों मन्द सी मिनु इस तरह देनी सी कोई लाव हो रहे डेड़ साल मैं मन्जेते प्यार है मैं खंड़ पड़ सुके साइज पड़ सुके डेरा सच्चा सोदा मैं राम रही मारा जी तो नाम लिया सी उनने मिनु साथपुर्ख काल मूर्त सब्सुरूपी राम ए सब दिते सी उदा होना दे एक्सीडेंट होया इस तरह मन्जेते पहने तां उस सनिहा होंदा सी दो बार मिनु को द्वाई आई तो तेन सोर पेदी कवर पे देसी मैं मखनी चरला के खा दी तिन तेन दन ते उस तो बाद फेर ना एक वरी पंज़ हजार पेदा जी कद्दू आया उज़ ज़ि कफाड़ी मिली जड़ी के मिनु पांच सोर पे उनने लिया में तो चलो साधी सर्दे से उस चीज़ खांदे रहे पर मिनु लाव तो एक परसेंट नहीं होया ते फिर मैं जी अक गया मेरा मन अक गया भी ये प्रमातमा है नहीं फिर मैं डॉक्टर काना लगे भी तू मास न अस टाइम पर आपने डेरा सिर्शा गुरमित राम रहीम सिंग्स से नाम दीख्या ले रखी थी ले रखी थी जबनास तो को गया मैं शराबी पर लागे मास भी खान लागे बीचलो जाद हुंदे ही निए इस तरह हो सकता मैं इस तरह ठीक हो जां क्योंकि मैंनो ताब दार हो का ट्रॉण जी सी मेरी लाठी ठीक हो है ति मेरे लै जोड़े ति मैं ठीक हो जा म concludes मैं मास भी खः तो कुष की ता मैं लेगन सर जो किए का जो भोगे वो तो भोगना पडता है थी कैसे हो सकता है सारे संस पो कह है सिंट और सब कह रह है ने करे होई था नो वह भी थोन प मातमा दे मंतरा ना कटे जो सत्गुरू रामपाल जी महाराजे नमेनों मंतर देते वो मंतरा दा मैं जाब करदा रहा ता मेरे पापकर्म कटके में ठीक हो गया इस तरह बेना फिर बिस्वास बदा गया और क्या लाम मिले सर आर्थ कला भी करदे विच बहुत मिल देने अगली सर क्या आप जो नसा करने लगे थे मास खाने लगे थे क्या संत्रामपाल जी महाराजी से नामदिक सा लेने के बाद वो छोड़ दिया आपने बिलकुल नी यह जोस्तों बाद ता अगर मेरे कारा के कोई ना मिनो कई भी पंजर पी मेरे कोड़ बोतल निए ने चाड़ देने मैं किसे नो पंजर पी निए ने नदा कोई कहे मैं दारू पीने मनों का अखाली गलाज देजे मैं बिलकुल नी देना और खुझ पिते हैं? अरे खोटता जी मैं अगर मेरा कहीं पर लेखे ना हथ लागे जेवन तो मैं शाब मनना तो ना मिनों परमात में ऐसा ग्यान देता कि इना तो इनना दूर करता है नहीं नवर तो परती कि मैं पहला आला जीवन ते होना जीवन दी जन्द मैं तुलना करदा ता मैं आपने अप अनुकर ना करता है मैं किना बुरा इंसान बन गया सी सर आपकी जो सालरीक परिसानी थी वो तो दूर हो गई क्या आप ये अन्बव करते कि मानसे ग्रूप से आपको पूरी सांती है और आप अच्छा जीवन जी रहे हैं संत रामपाल जी माना जी से नाम देख सा लेने के अज सत्कुरू रामपाल जी किरपा नाली जी मेरा एक बच्चा उसने में नाम लेले मेरी करबाड़ी ने नाले तुसी हरान हुमागी कि मेरी माता जी रहिया जी सौ साल दे लग पा गया उसने भी वह पहला सिक तरमदेविची अमर्त शकैशी गातरा पाय सी उसनों भी गय वह मिनों कहने लगी बेटा मिनों नाम दुभा के लिया अपने अप उन्हें नाम लिया अज जो सव साल दे करिवे अब उस दी ना निगा कम जो रहा ना उन्हों सूगर ना बलाड़ डपरेशन बड़ी चंगी तरह पता जी उन्हों बतीत कर रही है और सानों कोई दुख सर सिक्धर्म के लोग तो ये कहेंगे कि संत्रामपाल जी माराजी तो हिंदू हैं और हम संत्रामपाल जी माराजी से नाम दिख सकते हैं क्या कहना चाहेंगे सद्गरु रामपाल जी माराजी ने का खासना रहता जीव हमारी जाता है मारम तर्म हमारा हिंदू मुस्लम सिक्ध साही तर्म नहीं क्यों नहीं रहा हो तक किसे ना हिंदू नो ना मिस्लम ना सिक्ध नो अलाग अलाग नजर नहीं देख दे उनना दी नजर दे तब सारे ब बिल्कुल ने देख दे, उना दा मकस्ता है यह भी अग्वाला है, जो साड़े वर्गा, सुद्ध सपस्ट है, बर ठीक है, कोई जात जा बरादरी जा तर्म तो तासी लखां को आँ दूर राट गया, सर बगत समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे, देखो जी पगत समाज मैं तो संदेश की देश सकता मैं आरजी कर सकता मैं लाप रावत की तेने हैं और मैं भी इस चैनज़ट्चि निकल के प्रमात्वान दे मारगते लगयां, उस तरह मैं सारे Northern के बेंती करता मैं तूसें भी जरूर इस नो देखो जी तक गुरू जीने की एक कताब पे जीसी पक्ति सदागर को संदेश आज तो हजारां कताबां सबतियां ग्यान गंगा जीने की रा गीता तेरा ग्यान अमर्त हर तरह दी पुस्त कशा पिया है ते कोई पुस्त कपड़ो ओदे चो ग्यान पराप्त करो पहला देखो जैसे किसे डाक्टर नों पर्खी है न बेना दौई सब्सक्राइब पर्ख सकते पहला ग्यान देखो ठीका उधा ग्यान समझा गया आता हूं तो दोवाई समझे हूं डक्टर दे लिखिया एंबीबी ऐसी पी जो भी उसने अब दी डिगरी लिखी हुए पहला वो डिगरी उन जा चलो उस तो बाद वो डक्टर तो दो दोवा पर मना फलार खियाने वे संते इस तरह ने जेड तेने पर तुसे उनने जा ग्यान समझो कि उनने जान की कह रहा आते ग्यान लेंड तो बाद तुसे देखो ठूनू की लाव हो रहा एक वर यो मार्गते चल के देखो फिर ठूनू पता लगूगा मैं भी जदों पहला करू मैं पड़िया ते मैं आज जे कहना मैं अब दी बुरी जबाना संतुन उस्टेम गाणा कडियां सी के वह जो संत हरे आने दे विच्छा एक ते वह जो आसरम सी करूं था जदो टाहया ना मैंनू बड़ी खुछी वहा है जे आसरम तैनी चाहिए देन क्योंके कुरितिया ने तो यह भी आज भी चूठा ते ओस्ट एंप यह मीडिया चूठा सी सरकार चूठी सी सारे केस चूठे सी यह मैं दावे ना कह सकता है जी धन्यवाद सब्सक्राइब सब्सक्राइब